कि बनवा ही फूल धोवैया फुलवा बनवा ही जोर भेलै हे। बनवा ही फूल धोवैया फुलवा बनवा ही जोर भेलै हे। घरवा में जन्म लै बेटिया आंगनवा ही जोर भेलै हे। घरवा ही जन्म लै बेटिया आंगनवा ही जोर भेलै हे। बेटिया कहती है हो बाबूजी बड़ी दूर बियाह दले हो, लेकिन लैनहार कोई कर्मा में ना एलो। बप्पा कहता है बेटी ऐसन बात नहीं हो, यागू पठैबो बेटी नौआ बाम्हना गे, तबे पठैबो छोटो भाई। जय हिंद जोहार। का हाल चाल है हो छुआ लोगिन? बाबू हमरा आशा है कि तो जहाँ होबे निके सुखे होबे हो। यह आशा और यह विश्वास के साथ आज तोरा हम JPSC MAINS खातिर खोरठा पढ़ावे जा रही बाबू तोरो पता होते हो भैया कि JPSC MAINS के एग्जाम नजदीके है, JPSC MAINS का एग्जाम नजदीक है। और अगर JPSC में खोरठा पेपर आपने सेलेक्ट किया है, क्योंकि खोरठा पेपर वे तो तोरा ज्यादा रिजल्ट दवो है हो बाबू, और इसी रिजल्ट के माध्यम से आप तो अपन माँ बाप के सपना पूरा कर सको है हो, अपन खानदान में तो अपन नाम पूरा, अपना नाम तो कर सको ही हो, अपन तो सपना पूरा कर सको ही हो। तोर माए बाप जे पेट काट करके तोरा पढ़ेलको, दुख में रह करके पढ़ेलको कि हमार बेटा ऑफिसर बने, अब आ गेल हो बारी, अब तोरा रुके के न खो, अब तोरा पढ़े के जरूरत हो। अब तो ऑफिसर बनना तो आपको जरूरी है, चूंकि आपके माँ बाप का सपना आपके सपने के साथ जुड़ा हुआ है। मेरा भी सपना हो बाबू तोरे सपना के साथ जुड़ल है हो बाबू। JPSC MAINS में आपको एक टॉपिक पढ़ना है खोरठा के अंतर्गत, उस टॉपिक का नाम है खोरठा लोकगीत की परिभाषा। JPSC का हल्का कि देखिए मेंस अगर आप लिख रहे हैं तो हमें लिख करके दिखाना होगा कि खोरठा को कैसे आप लिखते हैं, आप कैसे हमें प्रभावित करते हैं। खोरठा लोकगीत की परिभाषा क्या होती है, खोरठा लोकगीत की विशेषताएं क्या होती है, खोरठा लोकगीत का महत्व क्या होता है झारखंडियों के जीवन में, खोरठा लोकगीतों का वर्गीकरण किस हिसाब से किया गया है और लोकगीतों में विविध चित्रण क्या है, बड़ा बेहतरीन ढंग से। लेकिन भैया तोरा अकर से पहले एक बात बता दे हियो कि बाबू तोरा ये पता होवे के चाहिए कि गीतिया रोहो है की रकम। लोकगीत की अगर परिभाषा कहें तो लोकगीत किसी के बाप का बपौती नहीं होता, इसके कोई लेखक नहीं होते, इसके कोई कवि नहीं होते, कोई इसके गीतकार नहीं होते। हमारे परदादा इस गीत को गाए हुए थे, हमारे दादा भी इस गीत को गाए, हम लोग भी इस गीत को गा रहे हैं, आपके आने वाले बाल बच्चा भी इस गीत को गाएंगे।
लोकगीत की परिभाषा यही होती है कि ये अलिखित होता है, इस पे कोई किसी का रोप कॉपीराइट नहीं होता, मतलब किसी का ये बाप का बपोती ना हो भाई हो बाबू, ये पूरे समाज की संपत्ति होती है। मतलब ई भैया पूरे समाज के संपत्ति रोहे, मतलब हमरो संपत्ति हको, ई तोरो संपत्ति हको, यकर पे ककरो कॉपीराइट ना हो। गीतिया की रकम रहो है। देख हमार पूरे झारखंडी भाई, तोरा हम यह बतावे कि पूरे मानव जीवन में सोलह गो संस्कार रहो है हो, और ई झारखंडी वाइन के हर एक संस्कार पे गीत लिखल गेल है। तो जन्म में तबो गीत, मरबे तबो गीत, मुंडन कराओ तबो गीत, शादी बियाह कर तबो गीत, धान रोपनी कर तबो गीत, धान के निकौनी कर तबो गीत, धान के कटनी कर तबो गीत। मतलब हमारा जीवन में जितने संस्कार हैं वो उन सारे संस्कारों पे झारखंडियों के लिए गीत है। तो इस प्रकार से तो कहो पारबे हो भैया कि झारखंडी के जीवन में लोकगीत का एक अहम भूमिका होता है। इन लोगों की जिंदगी लोकगीत के बिना अधूरा है। लोकगीतवा हो कैसे है भैया? समझ कि तोर घरवा में एगो बच्चा जन्म ललको, जब जन्म लगो तो ओकरा छह दिन पे छठारी करल जा है। तोर माय तोर चाची पूरे अड्डा टोला मोहल्ला के कहो है, गांव घर वालन के बुलाओ कि हे दीदी, हे चाची, हे नुनू, हे बाबू, हमरा घर तनी यही हो, हमर घर एगो बच्चा जन्मल है, यही हो, तनी ओकरा आशीर्वाद देवे ले यही हो। तो आशीर्वाद के रूप में देखिए झारखंडी जो है ना, कुछ चीजों को अपने भावनाओं को अपने गीतों के माध्यम से व्यक्त करते हैं। कोई आता है गांव घर टोला मोहल्ला से तो आशीर्वाद देने के लिए बचवा को सीधा आशीर्वाद ना देता है, वो गीत के माध्यम से देता है। और गीतिया इस प्रकार से होता है कि बोनवा ही फूल धोवैया फूलवा बोनवा ही जोर बेले हे। <laughs> गांव घर के महिला आती है और कहती है, वहां वो गांव वो घर को पूरा बोन बता देती है, जंगल, बोन माने जंगल बता देती है, और कहती है कि जिस प्रकार से जंगल में एक धोवैया नामक फूल जो सफेद प्रकार का फूल होता है, सफेद रंग का फूल होता है, वही धोवैया फूल पूरे जंगल को सुशोभित कर देता है। ठीक उसी प्रकार से ये जो बच्चा का जन्म हुआ, ये बच्चा पूरे घर को सुशोभित कर दे रहा है। मतलब ये बचवा का तुलना वो जंगल के धोवैया फूल से किया गया है। तो वही यहाँ औरतियन सब आती है और कहती है कि बोनवा ही फूल धोवैया फूलवा बोनवा ही जोर भेलै हे।
अरे बोनवा ही फूल धोवैया फुलवा बोनवा ही जोर भेलै हे। मैया के कोखे बेटिया जन्म लहे घरवा जोर भेलै हे। मैया के कोखे बेटिया जन्म लहे घरवा जोर भेलै हे। यह जन्म संस्कार। मरबो तबो संस्कार, कहाँ गेले हो राजा, कहाँ गेले हो राजा। तो ये संस्कार है बाबू, नंबर पाना है, खखोर के तरह पढ़ना है। तो लोकगीत की परिभाषा क्या होती है मैंने आपको बता दिया भैया। विशेषता की है हो, विशेषता यह है, देख ये चीजवा तोरा हम बता रही हो, खाली कान खोल के सुनना हो, लिखना तोरा अपना तरीका से हो। हम तोरा यहाँ लाख लिखा सेंटेंस लिखल दे दियो, लेकिन तरीका तोरा अपन अपनाना हो। जैसे खाल अपन पसंद से जा है और पहनल दोसर पसंद से जा है, ठीक वह रकम हम तोरा एक रास्ता दिखावे के जरूर कोशिश करबो, तोरा हम खोरठा लिखे ले जरूर बतेबो, लेकिन तोरा अपन दिला के बतिया वहां लिखना हो। विशेषता एकरा में यह है लोकगीतवा में कहो कि लोकगीतवा ज्यादा बड़ ना होवे, कतने बड़ देखले तो चारे लाइन के देखले, ज्यादा बड़ा लोकगीत ना होवे। लोकगीत के कोई रचवैया ना होवे, एकरा पे ककरो कॉपीराइट ना होवे, आकर अपन सुर ताल होवो है। और खोरठा कोनो जाति के खोरठा गीत कोनो जाति और धर्म आधार धर्म के आधार पे भेदभाव नहीं करे। यह है हमारे विशेषता खोरठवा के, खोरठवा लोकगीतवा के, अकर अपन सुर ताल रहो है, ककरो साथ भेदभाव नहीं करे, ककरो धर्म के आधार पे नहीं बांटे, ककरो रंग रूप के आधार पे नहीं बांटे। एकर अपन एक वाद्य यंत्र रो है, बजावे वाला सब अकर अपने इंस्ट्रूमेंट रो है। जैसे बांसुरी के काम आवो है, ढोलक के काम आवो है, मांदर के काम आवो है। यह सब तो एकर विशेषता हको। विशेषता एकर यारो है हो बाबू कि एकर गीत में, खोरठा गीत में पहाड़ के, पर्वत के, झरना के, बादल के सबके बखान यहाँ मिलो है। यार तोरा लाइन बाय लाइन बतेबो, काहे चिंता करो ही हो, एकर महत्व की है? तोरा हम महत्व तो पहले बता दिलियो हो बाबू। कहबे कि एकर महत्व झारखंडीवन के जीवन में तो बहुत है। कुल मिलाकर के जीवन में 16 संस्कार होवो है हो बाबू, और 16 संस्कार में 16 संस्कार पर झारखंडीवन का तिलक खोरठा में गीते बनाल गेल है। चाहे तो जन्म, चाहे तो धान काट, चाहे तो धान रोप, चाहे तो धान निकौनी कर, चाहे तो हल चलाओ, चाहे बाबू भादो महीना आवो, आश्विन महीना आवो, कार्तिक महीना आवो, सबके आधार पे यहाँ गीत लिखल गेल है तो महत्व तो है ये है। मतलब मानव हमारे झारखंडियों के जीवन में खोरठा का बहुत महत्व है, खोरठा लोकगीतों का बहुत महत्व है। खोरठा लोकगीत अलग अलग एरिया में अलग अलग प्रकार से भले गाए जाते हैं, चूंकि स्थानीय भिन्नता के कारण जैसी आपकी संस्कृति होगी, जैसी आपकी वहां का नेचर होगा, गीत उसी प्रकार से हमारा खोरठा ढलता भी है। लोकगीतों का वर्गीकरण, वर्गीकरण मैंने यही आपको लिखना है कि खोरठा संस्कार गीत भी होता है, खोरठा में विवाह गीत भी होता है, खोरठा में श्रम गीत भी होता है, खोरठा में बाल गीत भी होता है, ये सहियारी गीत भी होता है, त्योहार गीत भी होता है, सरहुल का नाम सुने होंगे, करम परब का भी गीत होता है। तो ये गीत का प्रकार ही है तो, और किसका प्रकार है तो लोकगीत का प्रकार है। यही सब चीजें आपको लिखना है। लोकगीतों में विविध चित्रण, चित्रण का मतलब यही होता है, अगर आप कोनो चित्र बनाओ ही हो बाबू, जब तक तो ओकरा में रंगा ना भरी आकर्षक ना लागो चित्र, लागो हो चित्र आकर्षक ना लागे हो भैया। ठीक वह प्रकार से ये चीजवा इतना लिखला के बाद तोरा मोटा मोटी की समझ अलो, ओकर मुख्य आकर्षण को नीचे में आपको लिखना है, वही होता है चित्रण। मतलब आपने पूरा वो चित्र समझिए बना दिए, लिख करके, परिभाषा लिख करके, विशेषताएं बता करके, महत्व बता करके, लोकगीतों का वर्गीकरण तो बता करके, अब एकरा में तो रंग भर, रंग भर के मतलब ये कि एकर में जे जे मुख्य बात तोरा लगलो ओकरा तो नीचे लिख, यह वो है चित्रण या लोकगीतों की परिभाषा पहले तो समझ। कहीं से किसी प्रकार की कोई दिक्कत मेरे जिंदा होत रहते हुए खोरठा में तोरा ना होवे के चाहिए। अगर तोरा खोरठा में हमरा जिंदा रहते अगर तोरा दिक्कत भलो भैया, अगर मतलब समझ, अगर तो खोरठा यहाँ नहीं सीखो पारले तो, तो कोनो कहे तो खोरठा नहीं सीखो पारबे। जिस प्रकार से सीजीएल वालों को पंचानवे प्लस नंबर हम करवाएं, पंचानवे प्लस क्वेश्चन हम सॉल्व करवाएं, एक नंबर एक क्वेश्चन हुआ तो तीन नंबर का था, आपको भी शत प्रतिशत पंचानवे, कोई संतानवे, कोई अंठानवे बना करके आया है सौ क्वेश्चन में। आपको भी इसी प्रकार से तैयार रहना है। लोकगीतों की परिभाषा आप, मैंने आपको क्या बताया, एक मोटा मोटी ध्यान में आपका रह गया था, यही ध्यान में रखना है और आपको अपने हिसाब से लिखना है। और लिखना कैसे है हम आपको बताएंगे। एक बात आपको और इंफॉर्मेशन हम दे दिए हो भैया कि JPSC मेंस खोरठा की जो संपूर्ण क्लास अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं, कुचू की बाबू गुरु दक्षिणा बिना कहाँ कोई काम होवो है हो, तो अभी सिर्फ या सिर्फ आप चौदह चौबीस सौ निन्यानवे, चौबीस सौ निन्यानवे में आप कंप्लीट वहां आप कोर्स कर सकते हैं। पूरी आपको गारंटी है खोरठा अगर आपने नहीं कभी पढ़ा है भाई बाप तो कहियो ना सीखल ही हो, तब THE UNIQUE CLASSES आपके लिए है। अधिक जानकारी के लिए आप इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं nine seven seven one zero eight zero three zero two पे। किसी प्रकार की कोई शंका नहीं होनी चाहिए, किसी प्रकार की कोई डाउट नहीं होगी। अधिक जानकारी के लिए कॉल करेंगे और संपूर्ण क्लास आपको अभी सिर्फ चौबीस सौ निन्यानवे रुपये में दिया जा रहा है। परिभाषा पहले आप देखेंगे कि लोकगीत लोक साहित्य के एक मुख्य अंग है। को है हो भैया कि लोकगीत जो है ना वो लोक साहित्य का, लोगों द्वारा लिखी गई साहित्य को हम लोग लोक साहित्य कहते हैं। वो लोक साहित्य में मेरा भी अधिकार है, आप पढ़ रहे हैं तो आपका भी अधिकार है। काहे काहे कि ये पूरे समाज की संपत्ति है। और लोकगीत की एक विशेषता और भी है, एकर में बड़ी सवाल जवाब करल जा है, हैं? एकरा में बड़ी सवाल जवाब भी करल जा है। विशेषता में तोरा हम बताओ ही हो बाबू, एकरा में सवाल जवाब करल जाए। लोकगीत लोक साहित्य के मुख्य अंग है, मुख्य अंग है कई लोक साहित्य के, जकरा जिसको लोके के बा-, बारे गावल गीत, जिसमें लोगों के बारे में गाया जाता गीत है, लोगों लोके के बहवाल बहलावे मतलब लोगों को मनोरंजन करने वाला गीत आता है। इसमें लोके हंसी ठेठा, दुख दर्द, व्यथा कथा का कहनीकार गीत, मनोरंजन कहनिहार गीत कहल जा है। देखिए आपको लोकगीत के अंतर्गत मतलब खाली मनोरंजन का वो सारी चीजें भैया, मनोरंजन के साथ साथ अगर यहाँ दुख और दर्द को भी व्यक्त करना होता है, मतलब बताना होता है, तो झारखंडी लोग, क्योंकि सोलह संस्कार में तो सं-, पूरे संस्कार में गीते भरल है, तो ये अपने फीलिंग को भी गीते के माध्यम से व्यक्त करते हैं। तो देखिए लोकगीत के अंतर्गत गावल गीत, लोगों को बहलाने वाला गीत, हंसाने वाला गीत, दुख दर्द वाला गीत, व्यथा वाला दुख दर्द वाला गीत, कहानीकार के मनोरंजन करनिहार गीत कहल जा है। जे गोटे समाजक साझा संपत्ति हो है, यह को है हो कि ककरो अकेले के संपत्ति ना है हो बाबू, ये पूरे समाज मतलब पूरे समाज का स-, साझा, साझा मतलब समझिए इसमें सबका अधिकार होता है इस संपत्ति पे। कौन संपत्ति पे? ये लोकगीत की संपत्ति पे, जेकर कोई रचनाकार ना होवे, जिसका कोई रचनाकार नहीं होता है। हाँ हो भैया, हाँ जकर के कोई रचनाकार नहीं होता, इसका मतलब ये है कि उस पे किसी का अधिकार नहीं है। हाँ, अगर शिष्ट गीत रहे तब अधिकार होता है। ये लोकगीत है, लोकगीत में किसी का अधिकार नहीं होता है, है ना। और ना तो केकरो बनवल रहे है, ना ही तो ये किसी का बनाया हुआ रहता है। लोकगीत गोटे समाज के साझा विरासत और संपत्ति मानल जा है। मैंने कहा कि ये विरासत की संपत्ति होती है। हमारे परदादा भी इस गीत को गाए थे, हमारे दादा भी इस गीत को गाए हैं, हम भी गा रहे हैं। तो ये पीढ़ी दर पीढ़ी चलने वाला ये संपत्ति है और इस संपत्ति का नाम ही लोकगीत है। इस संपत्ति का नाम ही लोकगीत है। संपत्ति मानल जा है मतलब माना जाता है। लोकगीत के लेता रहे लोकगीतों के संबंध में हैं, लोकगीतों के संबंध में विद्वान सब कहे हाथ कि जखन जिंदगी सुखे सुखे दुखे संवेदना के हिलो उठल होता है, मतलब जिस समय हमारे झारखंडी में इनके कखनो दुख और सुख आल होता है, ओकरा में जब दुखा छलकल होता है, दुख को बयां करना होगा, दुख को किसी को बताना होगा, वही यहाँ संवेदना के हिलो मारल होता है, मतलब किसी को अपना दुख बताना हुआ होगा, ओकर मुख बा कंठ से शब्द बहराइल होता है, जे सूर्य और ताल संग में साई को लोकगीत बनल होता है। यह है यहाँ आपको डिफिनेशन देना है कि अगर झारखंडियों के साथ दुख सुख आया होगा तो कोई अपने से कोई भैया अनायास अपना आवाजें निकल जाता है, ओ चाहे तो दुख आता है तो दूसरे टाइप से आवाज निकलता है, और वही आवाजिया में ताल सुर दे दिया गया, और वही आवाजिया में ताल और सुर दे दिया गया तो एक गीत बन गया, और वही गीत झारखंडियों के लिए लोकगीत बना है, वही झारखंडियों के लिए लोकगीत बना। किसी प्रकार की कोई दिक्कत आपको नहीं होनी चाहिए। यह लोकगीतवा के अलग अलग विद्वान अलग अलग बात कहले थी। सैले कहल जाहे जैसन मानुष के प्रकृति रहे, जैसन मानुष के नेचर रहो है बाबू, नेचर रहो है, जैसने रहते ओकर गुण ना है तैसने ने ओकर आवाजिया निकलते हो, तो ओकर आवाजिया जैसन दुखा सुखा में निकलते तैसने ने ओकर निकालल आवाजिया के द्वारा गीत बनल बनाल जीते है ना, वो तैसने ने ओकर गीत बनाल जीते। है को है कि जैसन मानुष के प्रकृति रहे ओकर लोग गीतो वैसने बने है, उसका लोकगीत भी वह प्रकार से बनो है। लोकगीत लेता रहे सूर्यकरण कहे है बाबू, ये एक साहित्यकार हैं, वो अपना मत देते हैं, ये मत देते हैं कि यादिम मनुष्यों के हृदय के गानों का नाम लोकगीत है। यही कहते हैं कि अपना फीलिंग है, हैं, ये अपना फीलिंग है, अपने हृदय की हृदय की ये आवाज है, और वही आवाज को हम लोग लोकगीत कहते हैं। वो अलग अलग विद्वान हो बाबू, ये अलग अलग अपन परिभाषा दो थी, सत्रह आदमी के सत्रह मुंह हो, अलग अलग परिभाषा अपन देले हथिन। कोई कोई कि मनुष्य के हृदय की ये गाना, पूरे दिलवा की गाना हको, और यह दिलवा के गाना के नाम लोकगीत हको।
दूसरा डॉक्टर श्याम परिवार लोकगीत लतायरे का है। लतायरे का मतलब होता है बाबू संबंध में आपको काहे चिंता नहीं करना है हो, एक का करके वहां आपको एप्लीकेशन पे लाइव क्लासेस दिए जा रहे हैं। डॉक्टर श्याम परिवार लोकगीत लोक लतायरे कहे है, श्याम परिवार लोकगीत के संबंध में कहते हैं कि बाबू ये लोकगीत ऐसा ना है हो, झारखंड युवन के लिए बड़ी काम के ही बड़ी लोकगीत है। यह लोकगीत स्त्री और पुरुष के थक कर इसके मधुर में अपनी थकान मिटाई है। हैं? झारखंडी लोग खेती करे वाला आदमी, खेती किसानी करे वाला आदमी थकिए जा है हो बाबू। अब यह थकान मिटावे खातिर यही लोकगीत का उन्होंने उपयोग किया है, यही लोकगीत को सुना है और यही लोकगीत को सुन करके अपनी थकान को मिटाया है। ये स्टेटमेंट रहा है डॉक्टर श्याम परिवार जी का। और उन्होंने कहा कि इसकी धौनी में बालक सोए हैं। लोकगीत, लोकगीत है तो बाबू लोरिया मैया बचवा के या रे मतलब लोके गीत के अंतर्गत लोरी है, वो है लोरिया तो सुना वो है, लोकगीते समझ सुना वो है, बचवा सूतो है। जवानों में प्रेम की मस्ती आई है। जवान भले ही क्यों ना बॉर्डर पे संघर्ष कर रहे हो, जब उसके जवान पे ये अपनी लोकगीत आती है तो वे सारे दुख दर्द को भूल जाता है। वही कहता है इसकी जबान में बालक सोए हैं, इसके ध्वनि में बालक सोए हैं। ध्वनि मतलब वही आपके लोकगीत में, और जवानों में प्रेम की मस्ती आई है। बूढ़ों ने मन बहलाए हैं, बूढ़े लोग मन बहलाए हैं। बिरही युवकों ने मन की कसक कसक मिटाया है। अब बिरही लोग, बिरही मतलब समझते हैं जब लड़का और लड़की बिछड़ने के कगार पे होता है तो कैसे दर्द गाता है। हैं, एगो लोकगीत है हो बाबू, यह एकरे पर हो, एक अकरे पर लोकगीत है। लड़कवा और लड़किया, एक बार लड़किया कहलकै और लड़कवो कहलकै कि मिलबै हमनी एके जगह के हैं। लड़कवो कहलकै ठीक है हम अइबो, लड़कियो कहलकै ठीक है हम अइबो। बाबू प्रेम एक ऐसा चीज होता है ना, छोड़ल जाता है ना बढ़िया से पकड़ल जाता है, इसी का नाम प्रेम होता है। अब लड़कवा कहा कि ठीक है हो प्रेमिका, हम तो अइबो, लेकिन अइबो कहाँ, वह गछवा के पास अइबो जहाँ हम मिलो हलिए पहले। बाबू लड़किया तो चल गए हो, अब लड़किया गलै लेकिन लड़कवा ना एलै। अब लड़किया सोचो लगलै खाली ओकर परछहिए तो याद करो पारते उ नुनी, परछही याद करो लगलै कि हमर प्रेमी के सूरतिया की रकम हलै, और वह याद में गनवा गवो लगलै। एगो ये अपन भाव प्रकट कैलकै कि हे प्रेमी तो हमरा काहे तो धोखा देले, तोरा कौन काम पड़ गलो जे तो वन्हे रह गले।
अगर तोरा दिलवा में, अगर तोर मन में दू मत चलो हलो, अइबे कि ना अइबे, अइबे कि ना अइबे, दू मत चलो हलो, तो काहे ने तो हमरा सीधा सीधा बता दले, हम तोर यहाँ इंतजार नहीं करतियो हेल। एकरे में वो अपन एगो वियोग बताओ है कि, कि या साज देले सावरो देले ना भरोसावा, नीमा छाहे रखले डंडा, अरे नीमा पत्ता झरी गेल भौरा गुजरी गेल, या बो सवरवो ने खो विश्वास। अरे सोझे सिरे कहताले दुयु दुयु मन छाइड़ देले, पते पते पोसाए पीरित। बाबू अगर हिंदी अनुवाद की समझ में हो बतिया यह है, बाकी आगे तो तोरा हम समझेबे करबो। या अभी तनी टॉपिक पे, या अभी टॉपिक थे विधवा। अब आगे कहते हैं परिवार जी कि विधवाओं ने अपनी एकांकी जीवन में रस पाया है, पथिकों ने थकावट की दूर की है, किसानों ने विशाल भवनों पर पत्थर चढ़ाए हैं। पत्थर मतलब पत्थर चढ़ाए हैं। लोक गीतवा अगर मुहा पे चलो है तो कहाँ तो चढ़ हैं, कतना तो वजन लले हैं, कोई पता नहीं हो। पत्थर चढ़ाए हैं कौन? किसानों ने विशाल भवनों पर पत्थर चढ़ाए हैं। पाथिकों ने अपना थकावट जो है इसी लोकगीत को सुन करके मिटाया है। तो यही है। और आगे शिव कुमार शिवदीप कहते हैं, शिव कुमार शिवदीप जो है वो हजारीबाग के प्रोफेसर हले हो बाबू। इन्होंने ही बताया था कि खोरठा भाषा का विस्तार इकतीस हजार वर्ग किलोमीटर पर है। इन्होंने यही कहा कि वह नियर शिवदयाल शिवदीप कहे हत, तो कहबे हो बाबू कि शिवदयाल शिवदीप वह रकम कहो अथी, यह अपन मत दले हथिन लोकगीत के संबंध में, यह अपन मत दले हथिन। मत दमे की हो तो हो दे मत अपन, अगर तो अगर जानकारी रखो ही अकर पर। वह नियर शिवदयाल शिवदीप कहे हत कि अपन देशक लगाए तो चौंतीस हजार वर्ग किलोमीटर फैलल पसरल, गलत हो, इकतीस हजार, इकतीस हजार फैलल पसरल प्रकृति खास अखराय खोरठा क्षेत्र एकर लोकगीतें पुरछा है। मतलब यह है यहाँ को थी कि इकतीस हजार वर्ग किलोमीटर पे खोरठा भाषा का विस्तार है, और खोरठा भाषा का विस्तार अगर इकतीस हजार वर्ग किलोमीटर पर है तो इसका, इस लोकगीत का भी फैलाव, फैलल पसरल मतलब यही होता है कि इसका जो विस्तार है वो इकतीस हजार वर्ग किलोमीटर पे स्पष्ट होता है। पुरछा है मतलब स्पष्ट होता है, स्पष्ट होता है। से से इसलिए फुरछाई के मतलब स्पष्ट तरीके से कह सके हैं कि खोरठा क्षेत्र के रहवैया के जिंदगी के ढंग ढांच, रहन सहन, खान पियन, पिन्हना ओढ़ना, परब त्योहार, परब त्योहार है मतलब परब त्योहार ही की बात कर रहा है। माने एक आदमी के जन्म से मरण तक भिन्न भिन्न संस्कार के लोकगीत प्रकट करे है। यही यहाँ के हो यह बतिया कहल को कि संस्कार जब जीवन में सोलह गो है कुल मिला करके तो सोलह संस्कार पे खोरठा में गीत बनल हो, गीत बनल है हो बाबू। यह है एकरा शिव कुमार शिव शिवदयाल शिवदीप कहते हैं, शिवदयाल शिवदीप नाम है। अब आपकी ये परिभाषा इतना में खत्म होती है। या हो बाबू तब अकर विशेषता के बारे में तोरा बताइए हो। तोरा हम पहले बतलिए कि बाबू छोट गीत रहो है हो, एकर कोई रचवैया ना रहथिन, अकर में सवाल जवाब बड़ी हो है, अकर अपन ताल अपन सुर अपन वाद्य यंत्र रहो है। वह बतिया अगर मुँह जवानी गाल जा है, जैसे तोरा हम पहले सुनेलियो है ले गीतिया कि बनवा ही फूल धोवैया फुलवा बनवाई जोर भेलै हे, बनवा ही फूल धोवैया फुलवा बनवाई जोर भेलै हे, घरवा में जन्म लै बेटिया आंगनवा जोर भेलै हे, घरवा ही जन्म लै बेटिया आंगनवा जोर भेलै हे। मुँह जवानियन गेलिए हो तो एकर विशेषता पहला हो कि मुँह जवानी गाल जा हो बाबू। ऐसे पहले समझ के एकर दू गो विशेषता है, एगो संरचनात्मक विशेषता है, एक प्रकृति के आधार पे एक विशेषता बांटल गेल है। संरचनात्मक विशेषता वो विशेषता बाबू हमर लोकगीत हकै हो, तोर लोकगीत हकै तो अपन हिसाब से एकरा सजेबै, उस प्रकार से संरचना देबै, वही इनकी संरचनात्मक विशेषता है। और झारखंड जैसन क्षेत्र में अगर कोई भी चीज अगर पनपो है तो ओकरा में अगर जंगल झाड़ पहाड़ पर्वत नदी के अगर उल्लेख नहीं रहो तो कौन झारखंडी के वो गीत, कौन झारखंडी के वो कहानी। तो उसी प्रकार से ये प्राकृतिक विशेषता में आपको प्राकृतिक चीजों का वर्णन देखने को मिलता है और संरचनात्मक विशेषता में हम लोग जिस प्रकार से उसे सजाए हैं वो मिलता है देखने को। यही अब पहल का चीज हुआ कि लोक जो खोरठा लोकगीत है वो मुंह जवानी, मुंह जवानी माने बिना देखे हुए जुबान से गाना मुंह जवानी कहलाता है या लिखित होता है। पारंपरिक संस्कृति रूप एक भंडार भरल है, ये एक संस्कृति के रूप में हम लोग के पास एक धन के रूप में रखा हुआ है संजो करके। इसमें अश्लीलता नहीं होती और अश्लीलता होगी भी नहीं, काहे कि हमारे परदादा गाते आ रहे हैं इस गीत को, हमारे दादा भी गाए इस गीत को, हम भी, भी गा रहे हैं इस गीत को, हम बाल बच्चे भी गाएंगे इसी गीत को। मतलब अश्लीलता का उस समय दूरों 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 तक संबंध नहीं था, उस समय से ये गीत चलता रहा है। परदादा क्या और भी ऊपर ले जाइए, वहां से ये गीत चलती आ रही है। मैंने आपको शुरू में ही बता दिया था कि हमारे ये समाज की संपत्ति है, और ये मतलब समाज की संपत्ति कहने का मतलब ये आपकी भी संपत्ति है और मेरी भी संपत्ति है। खोरठा लोकगीत मुंह जवानी या लिखित पारंपरिक सांस्कृतिक रूप एक भंडार भरल है। दूसरा भिन्नो भिन्नो क्षेत्र है उचान और अंडंडिल वैने फर्क भेटा है कि लेख स्थानगत विशेषता पावल जाहे। बाबू तोरा पता होते हो कि झारखंड में खोरठा का भी अलग, खोरठा को भी अलग अलग भागों में बांटा गया है। कहीं खोरठा गोलवारी बोला जाता है, कहीं पार नदिया खोरठा बोला जाता है, कहीं देशवाली खोरठा बोला जाता है, कहीं रामगढ़िया खोरठा बोला जाता है, कहीं साल थाल परगनिया खोरठा बोला जाता है। तो टोनवा थोड़ा थोड़ा अलग जरूर मिलेगा, बतिया तो कहने का मतलब एक ही रहेगा, टोनवा अलग अलग जरूर मिलेगा। काहे कि बाबू कोई अगर बोकारो और धनबाद में आदमी है तो बोकारो और धनबाद में रहे वाला आदमी का खोरठवा में तनी बंगला का टोन तो मिलबे करेगा। काहे कि वो बंगला ब-, पश्चिम बंगाल के नजदीक है, पश्चिम बंगाल से उसका रिलेशन बना हुआ है। हो सके इसका रिश्तेदार वहां होगा, उसका रिश्तेदार यहाँ होगा, और उसका बाजार जहां लगता होगा, हो सके दोनों का बाजार एक ही जगह लगता होगा, दोनों का आना जाना बना रहा, उसकी भाषा थोड़ा ये अडॉप्ट कर लिया, इसकी भाषा थोड़ा ये अडॉप्ट कर लिया। अब दोनों भाषा जब मिल जाता है तो कल के टोन बन जाएगा कि नहीं बन जाएगा? बनेगा। अब बंगला और खोरठा मिलेगा तो क्या बोकारो और धनबाद वाले अलग टाइप से खोरठा बोलेंगे कि नहीं बोलेंगे? बोलेंगे। अगर कोडरमा आ जाए तो कोडरमा के ऊपर बाबू देखा जाए बिहार तो नवादा है, नवादा में मगही बोला जाता है, हमारे कोडरमा में खोरठा बोला जाता है। मगही और कोडरमा, मगही और खोरठा इस प्रकार से मिलेगा तो थोड़ा सा अलग टोन मिलेगा कि नहीं मिलेगा? तो अलग अलग टोन आप तुलना करेंगे बोकारो और धनबाद के खोरठवा से और कोडरमा के खोरठवा से, थोड़ा सा अंतर मिलबे करेगा। काहे? काहे कि जो वहां का खोरठवा था वो बंगला वालों से मिल गया और यहाँ का कोडरमा वाला जो खोरठवा था वो मगही से मिल गया, तो टोनवा कहां से एगो मिलेगा? थोड़ा सा तो अंतर आपको दिखेगा। यही कहता है भिनु भिनु क्षेत्र, मतलब भिनु भिनु क्षेत्र में, मतलब अलग अलग क्षेत्र में उच्चारण जो है खोरठा का, और खोरठा में अगर लिखते हैं तो लिखने का भी थोड़ा बहुत जो फर्क मिलता है। डंडिलवन मतलब प्रत्येक लाइन में, डंडिलवन मतलब लाइन में थोड़ा फर्क भेटा है, फर्क, फर्क मतलब थोड़ा फर्क मिलता है कि लेकिन स्थानगत विशेषता पावल जा है, काहे कि स्थान में परिवर्तन हुआ। हम एक बार बोकारो और धनबाद का एग्जाम्पल दिए, एक बार हम आपको कोडरमा का एग्जाम्पल दिए। स्थानगत विशेषता है कि नहीं है, स्थान का परिवर्तन हुआ कि नहीं हुआ? अगर स्थान का परिवर्तन हुआ इसका मतलब ये हुआ कि हमारे खोरठा में भी थोड़ा सा अंतर हमें देखने को मिलेगा। बाबू मोटा मोटी खोरठा लोकगीत रे रचनाकार अज्ञात रो, मोटा मोटी नहीं, पूरे गोटे समझिए, वहां लिखिए गोटे, पूरा गोटे मतलब पूरे के पूरे खोरठा लोकगीतों का रचनाकार, रचनाकार जो होते हैं वो ज्ञा-, अज्ञात होते हैं। इसका मतलब ये होता है कि कौन लिखा है, कैसे लिखा है, इसके बारे में कोई किसी की जानकारी नहीं होती। खोरठा लोकगीत मानववादी प्रवृत्ति ढेर भेटा है, मानववादी प्रवृत्ति खोरठा में ढेर भेटाता है, ढेर भेटाता है मतलब ढेर मिलता है। काहे?
यहाँ ना तो किसी धर्म की बात कही गई है लोकगीत में, ना गोरे काले की बात कही गई है, हिंदू मुस्लिम की भी बात नहीं कही गई है, मतलब कोई धर्म की बात ही नहीं कही गई है। सिर्फ व सिर्फ अगर खोरठा लोकगीत कोई कुछ, कोई कुछ भी सिखा रहा है तो मानववादी के प्रति चीजों को सिखा रहा है, जेकर में जात और धर्म के बखान नहीं भेटाए, जिसमें जाति और धर्म का बखान मतलब यही होगा कि बखान मतलब इसका जो होता है विशेषता होता है, या बखान का मतलब यही होता है, हम लोग कहते हैं ना कि बखान हो रहा है मतलब उसकी विशेषता, इसकी विशेषता में धर्म के आधार पे कोई चीजें नहीं मिलती है, ना तो जाति के आधार पे चीजें मिलती है। खोरठा लोकगीत गावे का खास सुर ताल, खोरठा गाने की लोकगीत जो होती है अलग सुर और ताल होती है और लय अलग भी होती है। गीत के संगे संगे नाचो चलो है। खोरठा की बहुत ऐसे गीत है जो खोरठा गीत तो गाया जाता है साथ ही नाचा जाता है। झुमटा का नाम सुने हैं हो बाबू? झुमटा की है? झुमटा लोकगीत है। झुमटा में नटुआ नाच चलता है, नटुआ नाच तो आपने सुना होगा। खोरठा लोकगीत समूह में गावल जा है हो बाबू। जब तोरा हम बतलिए हो कि जब छठारी ककरो घर हो वो है तो समूह में ही तो गाल जा है। कोई हो नुनी हो बाबू हो चाची तनी यही हो हमर घरवा, हमर घरवा में एक बच्चा के जन्म होले ओकरा आशीर्वाद देवे हो हो तो सब आता है, मतलब झुंडे में गाता है, हैं? मर्द मेहरारू मिलजुल के गावो है, जैसे कर्मा झुमटा झु-, कर्मा गीत हम आपको एगो सुना देते हैं कैसे गाल जाता है। खोरठा लोकगीत में सवाल जवाब करे के विशेषता पावल जा है, जैसे करम, करम गीत भी हम आपको सुना देते हैं कि किस, किस प्रकार से करम गीत गा करके वहां सवाल और जवाब किया। देखिए ये चीजें आपको थोड़ी सी अगर एग्जाम्पल आप देते थे तो और बढ़िया रहेगा, नंबरवा के काटते हो। ये कर में अश्लीलता के अभाव, अश्लीलता इसमें रहता ही नहीं है। खोरठा लोकगीत एक वाद्य यंत्र मतलब वाद्य यंत्र होता है खोरठा में, उसी को हम लोग लिखते हैं बाबू वाद्य यंत्र, है ना। यंत्र कैसे लिखा जाता है पूरी चीजें हम आपको बताएंगे। ढोल मांदर बांसुरी रहता प्रयोग करल जा है खोरठा में। ये सारे लोकगीतों के गीते समय गाते समय इन सारी चीजों का प्रयोग किया जाता है। तो यही थी आपकी विशेषता, वो भी संरचनात्मक विशेषता। अब गीतिया करम वाला कैसे रहता है, क्वेश्चन और जवाब, क्वेश्चन आंसर कैसे किया जाता है, आप थोड़ा सा इसे समझेंगे। <laughs> बाबू तोरा पता होते कि करम जे परब हो है भाई और बहन के बीच के पवित्र रिश्ता के एगो परब हो है। तोहों गेल होबे हमहू गेल हिये बहनिया के लेनहारी करेले, जब बहनिया के लेनहारी करे जाइए तो ओकर घरा में जेरो है गर्जनमा, नहीं करम परब के पूजा हो रहा, ओकर घर जन्मा जेरो होकर घर हम, चाहे ओकर सासू रहतो, चाहे सासू माँ रहतो, चाहे कोई रहतो, कहबो मान लिया गलियो कहे सासू माँ करम पूजा है कैसे तनी दीदी के जाय ले दीह, करम पूजा है के तो लाइनहारी करे ले आल ही और दीदी के तनी जाय ले दी हो। तब फिर अनुमति लिया जाता है और वही अनुमति लेने के लिए अगर आप अपने बहन के यहाँ जाते हैं तो आप लेनिहार लेनिहार कहलाएंगे। लेनिहार मतलब लेने के लिए ही तो गए, तो लेनिहार कहलाएंगे। तो एगो यहाँ बाप अपना अपन बेटी, एगो बेटी अपन बाप के बड़ी दर्द सुनावो कि हो बाबूजी हमर तो शादी कर दिले बड़ी दूर हो, सबके लेनिहार हो रहलथिन, करम में सब करब परब में सब जैथी, लेकिन लागो हम ना जाय पारब हो बाबूजी, काहे कि तो हमर शादी कैले बड़ी दूर शादी कर दिले। यह भाव के क्वेश्चन आंसर में बताल गेल हो। यहाँ का हलकन की अगर विशेषता जवाब और सवाल में हो, सवाल जवाब में हो है, तो बेटिया कहो है जी दूरी देश कर ले बाबा जोरी नारावा हो, कबहू ना अइले लेनिहार। फिर बप्पा जवाब देता है और कहता है नुनी ऐसा बात नहीं है, आएगा तेरा भी लेनिहार आएगा नुनी। बाबा मने बाबूजी पिताजी। बेटिया कहती है हो बाबूजी बड़ी दूर बियाह दले हो, लेकिन लेनिहार कोई कर्मा में ना एलो। बप्पा कहता है बेटी ऐसा बात नहीं हो, यागू पठैबो बेटी नौआ बाम्हना आगे, तबे पठैबो छोटो भाई। फिर बेटिया कहती है हो बाबूजी पठैबे मतलब पठाना मतलब भेजना, हो बाबूजी दूरी देश है मतलब दूर में मेरे आप शादी करवा दिए, हो बाबूजी, हो बाबा मतलब बाबूजी, जोर नारवा हो, इतना जोर इतना दूर जोर नार करके मतलब संबंध बना करके आप मेरा शादी यहाँ करवा दिए हैं, कबहू ना अइले लेनिहार हो, आप मुझे कभी लेने के लिए नहीं आए। फिर बापा कहता है जवाब तो देना है कि गे नुनी ऐसन तो ना हगे बेटी, जेतल तोर पास लेनिहार गे, यागू हम भेजाएंगे, पठैबो मतलब भेजैबो बेटी नौआ बाम्हनवा गे, आगे पहले हम नाई और ब्राह्मण को तुम्हारे पास भेजाएंगे बेटी, तबे पठैबो छोटो भाई, उसके बाद हम तुम्हारे छोटे भाई को भेजाएंगे। तो यही है बाबू क्वेश्चन, यही है प्रश्न और यही है जवाब। बेटिया की सवाल बप्पा दिए ना जवाब, हैं जवाब दिए। तो यही हमारी खोरठा की विशेषता। आगे यहाँ कहता है कहाँ मेरा खबर नौआ बाम्हनवा गो, कहाँ राखबो छोटो भाई। फिर बप्पा कहता है गे नुनी बेटिया कहती है हो बाबूजी गरीबे घर बियाह दले हो, इतना आदमी के हम कहाँ राखो पारबो, कहाँ रखबो हम नौआ बामनवा जो आप भेज रहे हैं, और कहाँ रखेंगे हम छोट भाई को। ये गो लग रहा है, ये भी खोरठा का विशेषता है, गे लग रहा है, ये भी खोरठा का विशेषता है। फिर बापा जवाब देता है और कहता है नुनी गोहला ही रखबे नौआ बामनवा गे, भीतरा महल छोटो भाई, मने छोटका भैया के तो महल में राखे होगे नुनी, और नौआ और बमहनवा के तो गोहाल मतलब जहाँ जानवर को बांधा जा, बांधा जाता है उसी को हम लोग गोहाल कहते हैं। ध्यान रहे ये विशेषता है खोरठा, गे लगेगा, गो लगेगा, रे लगेगा, ऐसे करके हो लगेगा। तो इस प्रकार से जवाब और सवाल किए जाते हैं। अब आती है प्रकृ-, प्रकृति विशेषता क्या है। बाबू खोरठा लोकगीत प्रकृति के खूबे प्रयोग करल है। खोरठा लोकगीतों में प्रकृति का बहुत प्रयोग किया जाता है। जैसे कोई भी अगर गीतवा आएगा बाबू, पानी रहेगा, बिजली का भी वर्णन है, गाछ का, पशु का, पक्षी का, और बरखा मतलब वर्षा का भी वर्णन है। पैत डंडिल में मतलब प्रत्येक लाइन में गाँव में सजनी गे गाँव गाया जाता है ना प्रत्येक लाइन, तो उसमें गे का प्रयोग किया जाता है। गे माय गे, सजनी गे, हाय रे हो का प्रयोग तो अभी आप देखें, गो का प्रयोग देखें आप अभी, आरो आरो के प्रयोग करल जाए बाबू, इसका प्रयोग किया जाता है। हमारी खोरठा के विशेषता है हो भैया। तीसरा नंबर है कि खोरठा प्रकृति के संग बढ़िया नाता गोता रखे। बढ़िया नाता गोता मतलब जो खोरठा है, खोरठा वो प्रकृति के साथ अच्छा संबंध रखता है। नाता गोता मतलब बढ़िया मतलब अच्छा, और नाता गोता मतलब संबंध। आपने पढ़ा होगा नाता गोता, अगर आपने पढ़ा होगा तो सर्वनाम। स-, सर संस्कृति प्रकृति से ढेर प्रभावित हुए है। संस्कृति भी होती है, किसी की भी संस्कृति हो वो प्रकृति से ढे-, बहुत प्रभावित होती है। हैं? कोई जंगल में रहेगा उसका संस्कृति देखिएगा अलगे रहेगा, कोई शहर में रहेगा उसकी संस्कृति अलग रहेगा, कोई गांव में रहेगा उसकी संस्कृति अलग रहेगा। चूंकि बाबू संस्कृति जो है वो प्रकृति से प्रभावित होता है, सैला भिन्न भिन्न रूप पावल जा है। नेक्स्ट तो कारण लिख में भैया हम आपको इतना कारण बता रहे हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि आपको पूरा का पूरा ज्ञान आपको वो अपना एग्जाम में लिख करके आ जाना है। हम आपके अंदर एक यहाँ समझ डेवलप कर रहे हैं ताकि आप अपने इसे अपने अंदाज में लिखेंगे। आपको लिखने की अगर आपके अंदर वो शैली है, खोरठा को अगर आप लिखना जानते हैं, आप अपने तरीका से चीजों को लिखेंगे, और बेहतरीन ढंग से यही यही सारी चीजों को आप और बेहतर ढंग से सजाने की काम करेंगे ताकि आपका बाबू कॉपी का जो अट्रैक्शन है वो बढ़ जाए, है ना। जो चीजें वहां लिखना है, कैसे लिखना है, क्या लिखना है, लगातार तो हम आपको चीजें बताते ही रहेंगे। अगला ये है पॉइंट कि झारखंड क्षेत्र में किसानी काम खूबे होवो है ओ बाबू। चूंकि आपको पता है कि झारखंड में 100% आबादी में से लगभग 76% आबादी जो है वो कृषि कार्यों पे आधारित है, तो किसानी का काम होता है। और किसनौजी किसनौजी कामे कुसास करेले लोकगीत के भरल जोगाड़ है। जैसे किसानी गीत आषाढ़, मतलब यह है को है कि बाबू अगर कोई किसानी के काम अगर कोई करो है हो तो हमारे खोरठा में चाहे कौनो काम करिए आप, उसका गीत तो बनले है। तो किसानियों का काम अगर होता है तो किसानों के लिए भी गीत बना है, और अगर किसानों के लिए भी गीत बना है तो वो गीत अगर वो सुनता है ना तो उसके अंदर उत्साह आ जाती है और वो काम करने में उसका वो जुनून और भी बढ़ जाता है, उसका वो काम आसान हो जाता है। वही यहाँ कहता है कि झारखंड क्षेत्र है, मतलब झारखंड के क्षेत्र में किसानी काम खूब होवे है, किसानी का काम जो होता है खूब होता है। किसनौजी किसनौजी मतलब किसानी काम करने वाला काम उसास करेले, कामों को आसान करने के लिए, उसास मतलब आसान करने के लिए, ऐसे उसास मतलब उत्सव भी होता है, लेकिन यहाँ होगा आसान करने के लिए लोकगीत के भरल जुगाड़ है, लोकगीत का पूरा जुगाड़ लगा हुआ है, उसी को हम लोग किसानी गीत कहते हैं। आषाढ़ में अगर हल चलाया जा रहा है या खेती बाड़ी की जा रही तो उसके लिए आषाढ़ी गीत है। आरो आरो भादो का भी गीत गाया है। मतलब झारखंड में जितने भी मतलब चाहे वो आपका सावन हो, भादो हो, आश्विन, कार्तिक, अगहन, पूस, सबके लिए गीत है। किसान चाहे कोनो महीना में काम कर ले, गीतिया ओकरा सुने ले मिल जाएगा। और वो गीत गीत नहीं होता है, उसके लिए एक एनर्जी होती है। खोरठा लोकगीत मौसम के अनुसार गावल जाए, ऐसे ना हो बाबू, चूंकि ऐसा नहीं है कि खोरठवा में एक गीतिया है ओकरा रगड़ले घुरमे से, ऐसे तो है ना। जितना मौसम उतना गीत, जितना मौसम उतना गीत, और मौसम के आधार पे ये गीतों को गाया जाता है। किसानी गीत, आषाढ़ गीत, भादर गीत, भादव गीत भी गाया जाता है भादो में, चैतारी गीत, फगुआ गीत, होली में फगुआ गीत तो आप सुने ही होंगे। खोरठा लोकगीत समाजक आगू बढ़वे ले माटी चेटा, चेठा मतलब माटी का फिक्र होता है। ये जो लोकगीत है ना वो मा, अपनी माटी की मर्यादा को बढ़ाने का काम करता है और देश प्रेम के भाव भेटा है। ये लोकगीत में देश प्रेम का भाव भी दिखता है। खोरठा लोकगीत में कोनो बनावटीपन नहीं रहे हो बाबू, खोरठा में कोई बनावटीपन नहीं रहता। यही तो हमारी खोरठा की विशेषता है। इसमें कोई अश्लीलता नहीं होती, यही तो हमारी खोरठा की विशेषता है। इसमें कोई रचनाकार नहीं होते। यही तो खोरठा की मूल विशेषता है। इसमें पूरे जंगल पहाड़ों का वर्णन किया गया है। एकर में सटीक शब्द प्रयोग करल जाए, इसमें सटीक शब्दों का प्रयोग भी किया जाता है। अब आपको इतना लिखने के बाद आपको अपना से निष्कर्ष देना है, चूंकि आप एक ऑफिसर बनने जा रहे हैं, आपकी, आपके भी अंदर इतने चीजों पढ़ने के बाद आपके अंदर भी एक समझ डेवलप होती है। वो समझ, वो समझ के आधार पे आपको चीजें लिखनी है। लास्ट में आपको ये निष्कर्ष इस प्रकार से लिखना है कि कुछ कुल मिलाकर के कहल जा पा रहा है, कुल मिलाकर के ये कहा जा सकता है कि खोरठा लोकगीत झारखंड में आय मने वास्तविक फोटो उखड़वे है। जो लो-, खोरठा, खोरठा लोकगीत है वो झारखंड का वास्तविक रूप हमें दिखाता है। फो-, आया मने होता वास्तविक रूप, हमें फोटो मतलब यहाँ कहेंगे रूप उखड़ावे हम मतलब दिखाता है, जेकर से हिया के संस्कृति और प्रकृति सुपट होवे है, है ना, जहां जिसके वजह से झारखंड की संस्कृति और झारखंड की प्रकृति हमें स्पष्ट पता चलती है। सुपट मतलब स्पष्ट पता चलती है। अब महात्म इसका देखा जाए, हम बतलिए हो बाबू इसके महत्व को पहले, इसके महत्व के बारे में मैंने आपको पहले ही बताया कि सोलह गो संस्कार में कोनो ऐसा संस्कार नखे जेकर में झारखंडीवन गीत नथी बना के रख लें। मतलब झारखंडीवन के समाज की पूरे जीवन के एक महत्वपूर्ण अंग के रूप में लोकगीतो भी है। वह ये लोकगीत ना रहा तो झारखंडीवन के जीवन में मजा नहीं रहा। यह है कि लोग खोरठा लोकगीत के महात्म झारखंड के लोग के जिंदगी के ढेर है। झारखंड के लोगों के जिंदगी में खोरठा लोकगीतों का महत्व बहुत है। कि लेकिन खोरठा लोकगीत हिया लोग के जिंदगी पूरा पूरी मिल मिसाई गेल है, मतलब मिलजुल गया है ये लोकगीत। लोकगीत कहाँ मिल गया है? तो झारखंडियों के जिंदगी के साथ मिल गया है। खोरठा लोकगीत खाली मन लगवे बाद मनोरंजन करनी, मनोरंजन करनिहार नहीं लगे हो बाबू। अगर तो सोचे हमें हो कि खोरठवा खाली मनोरंजन, खोरठा लोकगीत खाली मनोरंजन के साधन है या तो मन लगावे के साधन है, ऐसा नहीं है बिलुक, बल्कि हिया का रहवैया जिंदगी के एगो मुख्य अंग है, यहाँ के लोगों का एक मुख्य अंग है। मैंने आपको ये सारी चीजें हम जो पहले आपको चीजें शॉर्ट में बता दिए थे वही चीजें आपको यहां बताया जा रहा है। बस अगर आपके अंदर ये समझ डेवलप हो जाती है, सारी चीजों को आप शुरुआत से ही लिखते चले आते, बस लिखने की आपके अंदर वो शैली होनी चाहिए, आपको वो लिखने का एक तरीका होना चाहिए कि हम खोरठा को कैसे लिखेंगे। हियाक लोग के जिंदगी में ही ऐसा रचल बसल है कि एकर बिनु जिंदगी के मोल ना है। देखिए ऐसे यहाँ झारखंडियों के जीवन में इस प्रकार से लोकगीत का महत्व बताया जा रहा है, जैसे ऑक्सीजन हो, ऐसे ऑक्सीजन हो। लेकिन कुल मिलाकर के यही बात है कि झारखंडियों के जीवन में अगर लोकगीत ना हो तो झारखंडियों का जीवन या आधा या अधूरा ही रह जाता है। शैले कहल जाहे हिया के बोल गीत लागे, इसलिए यहाँ लोगों कहा जाता है कि झारखंडियों का जो बोली है ना, इतना मधुर बोली होता है कि वो बोली अगर वो बात करते हैं तो जैसा लगता है कि वो गीत गाते हैं, और ऐसा लगता है जब वो चलते हैं तो जैसा लगता है कि वो नाच रहे हैं। मतलब इतनी उनकी बोली में मिठास होती है, वो चलने में उसका वो आकर्षक होता है। खोरठा लोकगीतें खोरठा क्षेत्र के रहवैया संस्कार मैंने खाए पिए पिंधे कोढ़े रीति रिवाज रहन सहन सहिया मिताबा समाज सुख दुख आरो आरो के गोटे भाव देखवल जाए। कुल मिलाकर के यही हम क्या बताएं, एक ही चीजवा को क्या बताएं, सारी चीज जितने भी चीज चाहे कुछ भी आप कर रहे हो, कितना क्रियाकलाप कर रहे हो जीवन में, चाहे वो आप दिनचर्या के आधार पे कर रहे हो या पूरा जीवन में कुछ कर रहे हो, खोरठा में ऐसा कोई चीजें नहीं है जिसके लिए गीत नहीं बना है। चाहे आप खा रहे हो, पहन रहे हो, पहन रहे हो, या आप सहिया लगा रहे हो, सहिया मतलब समझते बाबू मित्रता, मित्रता स्थापित कर रहे हो, जैसे मित्रता सहिया, एगो कई गीत हैं सहिया पे भी, जो सीजीएल में पढ़े होंगे उनको पता होगा कि गुड़ सवाद चीनी सवाद न, गुड़ सवाद मिश्री सवाद औरो सवाद चीनी रे आगे धनी गे ओकरो से ज्यादा सवाद सहिया हमर धनी गे, ऐसे करके था। खोरठा लोकगीत महात्म ई बात के यारो पुरछा जा है। खोरठा के महत्व, खोरठा लोकगीत का महत्व इस बात से और भी स्पष्ट हो जाता है कि पुरछा है मतलब स्पष्ट हो जाता है कि खोर गोटे खोरठा क्षेत्र में फैलल पसरल लोकगीत में खोरठा शिष्ट साहित्यक जनक लागे। खोरठा लोकगीत महात्म के लेताने सौ ब्रह्म ब्रह्मदेव शर्मा जो संपादक रहे हैं दैनिक आवाज धनबाद के, वो एक बार कहले कहे हैं कि उपेक्षा की वजह से खोरठा पनप रहा है, है ना, खोरठा उपेक्षा की वजह से खोरठा पनप नहीं पाई, किंतु जनजीवन में गीतों की लोकप्रियता से इसे मारने नहीं दिया। यही चीजें हैं, इतना चीज आपको नहीं लिखना है। कुल मिलाकर के यही यहाँ बताया कि खोरठा जो शिष्ट साहित्य है हो बाबू, वो शिष्ट साहित्य जन्मल कहाँ से है, तो वो लोक साहित्य से ही शिष्ट साहित्य जन्मल हो। एकरा में एक पत्रकार कहले थुर कि खोरठवा के दरकिनार करे के बड़ी कोशिश करल गलो, लेकिन अंदर के भावना के चीज है के दिलवा में बैठल चीज कभी अकर दरकिनार करल जाए का, या कर कभी मतलब समझ की अपन जीवन से एकरा अलग करल जाए पारे की ना करल जा पारता बाबू। खोरठा लोकगीतों का वर्गीकरण, चूंकि मैंने आपको बताया एक एक चीजवा को किसी कई प्रकार से आपको लिखने होंगे और चीजें आपको बड़ा बढ़िया से ये क्लियर करना होगा कि वर्गीकरण में आपको क्या लिखने हैं। चूंकि मैंने आपको बताया कि पूरे जीवन में सोलह संस्कार होते हैं, प्रत्येक संस्कार पे झारखंडियों ने गीत बनाया है, चाहे वो आपका पर्व त्योहार का गीत हो, किसानी का गीत हो, उधवा गीत हो, बरमसिया गीत हो। बरमसिया गीत ऐसा जो हमेशा गाया जाता है, उधवा गीत वैसा जो प्रेमी और प्रेमिका जब बिछड़ जाते हैं तो उस समय का गाया जाता है, जैसे मैंने आपको सुनाया था।
कि अइले ना सबरवो वाला। परब त्योहार गीत, करम गीत, सोहराय गीत, करम गीत मैंने आपको सुनाया, टीसू गीत, बाउंडी परब गीत का ऐसा ही गीत होता है। किसानी गीत, खेतबारी के समय जो गावल जाता है गीत को, सो हम लोग किसानी गीत कहते हैं। तो यहाँ यही पूछ रहा है वो बाबू कि खोरठा लोकगीतों का वर्गीकरण किस प्रकार से है। तो खोरठा में लोकगीतों का वर्ण वर्गीकरण परब त्यौहार का भी गीत है, इसका वर्गीकरण इसी के आधार पर किया गया है, मतलब त्यौहार के आधार पर किया गया है, है किसानों के कामों पे किया गया है, प्रेमी प्रेमिका के आधार पे किया गया, बारह महीना में गाया जाने वाला गीत के आधार पे भी गीतों का वर्णिक वर्गीकरण किया गया है। प्रकृति गीत है, सहियारी गीत है, ये सारे जो गीत हैं वो खोरठा के लोकगीतों का वर्गीकरण ही तो है, है ना। जैनी शिकार गीत है, बारह वर्षों में एक बार इस शिकार को किया जाता है। परब त्योहार गीत के अंतर्गत कर्मा गीत, सोहराय गीत, टीसू गीत, बाउंडी गीत आते हैं और ये हमारे झारखंड के प्रमुख पर्व में से एक पर्व होते हैं। किसानी गीत खेती बाड़ी के समय गाने जाने वाला गीत को हम लोग किसानी गीत कहते हैं। उधवा गीत बाबू ऐसा गीत दोहा रूप में गावल जाता है जब प्रेमी और प्रेमिका के बीच का जो वैसा कुछ उनके लव स्टोरी को बताया जाता है या दुख पीड़ा को भी पिछड़ा मतलब समझिए अलगाव को व्यक्त किया जाता है। बारामसिया गीत यही होता है। ऐसा गीत जे बारह महीना गावल जाहे हो बाबू ओकरा बारहमसिया या हरबदिया गीत कहल जाहे। प्रकृति गीत लोक भिनु भिनु पहाड़ बन टिल्हा टुंगरी, टिल्हा का छोटा रूप टुंगरी कहलाता है कि वर्णन गीतवन भेटा है, जे गीत में भेटा है, है ना, प्रकृति गीत कहल जाहे। बाबू सहियारी गीत झारखंड क्षेत्र जे नियर फूल मिता बनवल जाहे वह नियर सहियारी बनवल जाहे और सहियारी कहल जाहे और ई औसने सहियारी झूमर गावल जाहे। देख बाबू ये ऐसा चीज नहीं जो मैंने आपको ऊपर ना बताया हो। सहियारी में यही होता है कि झारखंड में बाबू इतना चौबीसों जिला है हो, कहें यह सहिया लगावे के बाद कहो को थी कि हम मित्ता लगवेल जाइयो, कहें हम कोई थू की फूल लगवेल जाइयो, और ये अपने जाति में नहीं अलग अलग जातियों में लगाया जाता है। जैसे आप यादव होंगे तो आपको ये सहिया लगाना होगा, मित्रता स्थापित करना होगा, वो अपना पंडित के साथ लगाना होगा, ब्राह्मण के साथ लगाना होगा। अपने जाति में आप अपने मित्रता को स्थापित नहीं कर सकते हैं। वकरो में बाबू बड़ी गीत हार जाती गीत गावे ले हो, काहे की रसम हको सहिया अगर तो लगाओ है तो सहियो लगावे के समय गाए जाए वाला गीत के सहियारी गीत कहो हथिन, है ना। मेसर कोसर गीत मतलब इसमें सब गीत आ जाता है बच्चल। वैसन गीत जकर में कई गो गीत मिलल मेसाइल, मिलल मेसाइल मतलब मिला जुला गीत रहता है, रूपे भेटा है मेसर कोसर, मेसर कोसर मतलब मिला जुला गीत कहे जाता है।
अब आपको चीजें यहाँ नहीं देखनी है। अब देखिए अवसर आधार पे पर्व त्योहार गीत जो गाया जाता है, पर्व त्योहार गीत के अंतर्गत आपको करमा, जावा गीत, भदरिया गीत, सोहराय गीत, चाचर गीत, भौंडी, टुसु, डोहा, ये सारे गीत आते हैं। संस्कार गीत के अंतर्गत बिहा गीत आता है, जन्म संस्कार गीत के अंतर्गत आता है। अब भाई वाह, बिहा गीत अगर कह दिए तो इतने में निपट गया क्या? अरे घीढारी गीत होता है, पान कटाई गीत होता है, मड़वा गीत होता है, विदाई गीत होता है। ये सब गीत या के खाली बियाह गीत करने का मतलब, जैसे एक गांव कहने का मतलब ऐसे थोड़ा गांव में कितने घर होते हैं, ठीक उसी प्रकार बियाह गीत बोले तो बियाह गीत के अंदर कितने गीत होते हैं। जैसे यहाँ मैंने कुछ गीत का नाम बताया, लगन गीत, मड़वा छारा गीत, अमली पिया गीत, दुआर टेढ़ा गीत या पानी काटा गीत, है, समधी मिलन, बेटी विदाई गीत, जन्म संस्कार के अंतर्गत अपना छठी संस्कार गीत, सोहर गीत और झुमटा गीत, ये सारे गीत आपको बताने हैं क्योंकि आपने वर्गीकरण कर रहा है, आप वर्गीकरण कर रहे हैं ना। श्रम संबंधी गीत, श्रम संबंधी गीत में धान रोपनी गीत आता है, मतलब काम करने वाले लोगों के संबंध में ये जो गीतें बनती है वो धान रोपनी गीत, धान निकौनी गीत, धान निकाया जाता है तब वो गीत, धान रोपता है तब वो गीत, धान काटता है तब वो गीत, डहर चलता है तब भी गीत होता है, और डहर चलने समय जो गीत गाया जाता है उसे हम लोग डोहा और चाचर कहते हैं। तो यही है वर्गीकरण। इसी प्रकार से बाबू मौसम के आधार पे भी गीत है, है ना। जैसे बरखा मौसम में अगर देखा जाए, वर्षा मौसम में, बरसाती मौसम में तो अदरिया गीत, उदासी गीत और रोपनी गीत गाया जाता है। बसंत ऋतु में ऋतुओं का राजा बसंत ऋतु में डोहा गीत, टीसू गीत, बिहा गीत, आषाढ़ी गीत गाया जाता है। बरामसिया में झूमर और झुमटा खेमटा सब गीत गाया जाता है। हैं अब यही बतिया है कि इस सब लोक गीतवय ने झारखंड के संस्कृति फरिछवे है, मतलब झारखंड का संस्कृति जो है वो इस गीतों के माध्यम से स्पष्ट होता है, स्पष्ट होता है, परिछ हुए मतलब स्पष्ट होता है। और झारखंड में खासकर खोरठा लोक गीतों का बगरा मतलब बड़ा भंडार है, बगरा मतलब बड़ा भंडार है लोकगीतों का। खोर जकरा हिया महाकाव्य कहल जाय पारे। खोरठा लोकगीत के वर्गीकरण जो ऊपर बतवल गेल है ओकरा से पता चले है कि खोरठा लोकगीत स्वतंत्र मतलब स्वतंत्र पहचान रखो। खोरठा जो लोकगीत है वो अपनी एक पहचान रखती है, बड़ा बेहतरीन ढंग से चीजों को, और ये लिखने में आपको बहुत परेशानी नहीं होगी। आपको हो सके लग रहा होगा कि सर समझ तो रहे हैं हम बढ़िया से, लेकिन लिखेंगे कैसे? हिंदी में लिखते तो इसको हम रटपटा के लिखिए देते, लेकिन खोरठवा में लिखबै हो कैसे लिखबै बाबू, हम ये चिंता नहीं करना। आप चित, चित्रण कैसे करेंगे? चित्रण का मतलब यही है, आपने जो भी चीजें पढ़ा, मतलब समझिए जो चीजें पढ़ा मतलब उसका आपने एक चित्र इमेज बनाया, उसमें आप उसमें मोटी मोटी बातें क्या निकला उस निष्कर्ष के तौर पे आपको लिखना है। तो यही चित्रण होता है। मान लिया जाए कोई आप चित्र बनाते हैं, उसमें जब तक रंगवा नहीं भरते वो आकर्षक नहीं लगता है। ठीक उसी प्रकार से आप ऊपर की चीजें सारे पढ़ लिए, जब तक आप अपना निष्कर्ष नहीं देंगे मोटा मोटा खास तौर पे, तब तक ये चीजें मजा नहीं आएगा। अभी ये खोरठा लोकगीत चित्रण ई नियर फरीछ परिछवल जाए पा रहे। जैसे खोरठा क्षेत्र भिनु भिनु ऋतु बा मौसम लोकगीत परंपरा पुरना परिया से चलल, पुरना परिया से चलल आ रहा है। पुरना परिया मतलब पूर्वजों से चला आ रहा है, पूर्वजों से चला रहा है। जैसे मैंने कहा कि परदादा दादा के समय से ये गीतिया चलो आ रहा है हो बाबू। वो मौसम चाहे बैसाख रहे, चाहे तातल, तातल मतलब गर्मी के दिन रहे, दोपहरिया के दिन रहे, चाहे सावन के रिमझिम फुहार रहे, चाहे बरसात हो रहा हो, चाहे तो पूरा कुकुवाइल मतलब पूरा कपकपाल ठंड रहे, सब मौसम में हियाँ के लोग के मुँह बा कंठ से लोकगीत बहरा है। यही कहना है और यही मूल सार लिख देना है कि भैया कौनो मौसम रहे, कौनो सिचुएशन में रहे आप, खोरठा लोकगीत तो हर झारखंडियों के मुंह पे तो मुंह जवान याद रहता ही है। जैसे भदरिया गीत, झिंगफुलिया गीत, डोहा गीत, झुमटा गीत, खेमटा गीत, है ना। भदरिया गीत इस प्रकार से है कि कहाँ से उमड़ल कारी बरत बदरिया बोल सखी मोर, अरे बूंदे बूंदे बरसई पनिया गरजिए बरसिए घने घने मलके बोल सखी मोर। झिंगफुलिया गीत भी इसी प्रकार से है कि बेरिया डूबिए गेल और झींगा फूल फूली गेल, अरे गाधू पिया झींगा फूल खोप में खस खप सगाइब हो खसबई हो होगा यहाँ। यही एक पिया का बात किया जा रहा है। एगो पत्नी अपने पिया से बड़ा जिद कर रही है कि पिया जी बेरिया डूब गए हो, बेरिया मतलब कि शाम हो गया हो पिया जी, शाम हो गया, झींगा का फूल फूली गेल। झींगा बाबू लत होता है, झींग का, झींगा का लत होता है, उसका झींगा का फूल जो है वो फूल फूट गया है। गाधू पिया झींगा फूल हो पिया, हमारे ये बलवा में तनी गाथू मतलब गांठ दीजिए, मतलब बलवा में नहीं, उसका फूल का माला आप गांथ दीजिए। अगर आप फूल का माला गांथ देंगे तो उस फूल के माला को हम अपने खोपा में लगाएंगे। बाबू खोपवा लड़कियां लोग ना बांधती है पीछे, खोपा में लगैबे हो होगा, सगैबे नहीं लगैबे हो। चल पिया नाचे जाइब रिझे बयाउल हो, चल न पिया नाचे ले जीबे हो, हम कर के लिए तड़प रहलियो, हम इस आनंद, इस मौका का आनंद उठाने के लिए हम तड़प रहे हैं, चलिए ना पिया। मतलब कुल मिलाकर के ये झिंग फुलिया गीत है। ऐसे ही गीत बसंत ऋतु रहते हैं कि बीतले हेमंत ऋतु, हैं हेमंत ऋतु बीता अले बसंत रे, हुलसत मतलब मेरा जो है वो हृदय है वो उत्साहित उठा, उत्साहित हो उठा।
और देखिए ऋतुराज के कुल मिलाकर के यहाँ बसंत ऋतु का वर्णन किया गया है कि हेमंत ऋतु चल गया है, बसंत ऋतु का आगमन हो गया है। और जब भाई वह बसंत ऋतु के आगमन हुआ है, सब पेड़ पौधा अपन अपन नया वस्त्र पहनु है, मतलब पुरानी पत्तियों को उन्हों वो लोग गिरा देते हैं और नया नया पत्तियां उनके ऊपर आ जाती है। तो यही थी बाबू। बाकी आप तो यहाँ गर्मी ऋतु गीत एक पढ़ले होंगे कि दुवरिया कुकरा भूक अंगनवा भेसुरा सुते हो, गोड़े घुंघरा बाजे छुम छुम कैसे बाहर होबै हो। बाबू एगो भावो और एगो भेसुर के ई गीत हो गर्मी ऋतु। गर्मी बड़ी लागल, नौके नौके कनिया हले हो बाबू, अइले नौके नौके कनिया घरवा में सुतले बेचारी। अब बीचे रतिया में ओकरा गर्मी लगलै, ओकर भेसुर जे अंगनमा में सुतल रहो है, नया नया कनिया कैसे भेसुरा के सामने पार होवे, कैसे पार होते, और पार होते तो पयलवा से अगर अवजिया निकल जीते, मतलब बच जीते तो भेसुरवा तो उठ जीते, और भेसुरा देख लेते तो बाबू ठीक ना मानल जा हमनी संस्कृति के अनुसार से हो। तो वह यहाँ नौकी नौकी औरतिया को है कि की कहियो दुवरिए कुकरा भूके, एक तो हमर पयलवा से अवजिया तो निकलबे करते तो भेसुरा तो उठिए जीती, साथे साथी कुकरो भूको रहे दुवरिया पे, दुवरिया कुकरा भूके अंगनवा भेसुरा सुते हो, हम तो अंदर सुते थे और भेसुरा तो अंगनवा में सुतल है, अब हम बाहर कैसे जाएं, गर्मियां इतना है, हम बाहर कैसे जाएं, गोड़े घुंघरा बाजे छुम छुम, आ छुम छुम के आवाजिया से भेसुरा अगर निंदिया खुल जाए तो देखत है तो ठीक नहीं होगा हमारे संस्कृति के अनुसार, कैसे बाहर हो हो। आ फिर कहती है कि कैसे हम बाहर हो, लेकिन फिर एगो अपने वो उपाय उसको सूझता है और कहती है ओढ़े दे चदरिया खोले दे घुंघरुआ हो, कि ओढ़े दे चदरिया खोले दे घुंघरुआ हो, अरे कुकरा से कहता नी चुप चुप कले कल बाहर होबे हो, मतलब हम वहाँ चादर ओढ़ लेंगे तो मेरा भेसुर जी नहीं देख पाएंगे और घुघुरा से आवाज निकलेगा उसे हम लोग खोल लेंगे। कुकरा के कहेंगे कि तनी चुप हो जो हो कुकता, कले कले मतलब धीरे धीरे हम घर से बाहर हो जाएंगे और गर्मी से हम बच जाएंगे। तो ऐसे है बाबू, ऐसे श्रृंगार गीत आता है, जन्म संस्कार गीत आता है। जन्म संस्कार गीत में आपको मैंने बताया कि छठवां दिन में यह अवसरे गावड़ जैनी सब अवसरे नावा जन्म के देखे आवो हत, कहूँ कहूँ ये अवसरे भाट के डाकल जाए। भाट मतलब गाने वालों को डाका जाता है। कहीं कहीं अपने समाज और मोहल्ले की जो होती है औरतें उसी से गवा लिया जाता है, ये उसने गावल जा है। वो गीत इस प्रकार से मैंने आपको बता दिया कि बोनवा ही फूल धवैया फुलवा बोनवा जोर भेलै हो, मैया के कोखे बेटिया जन्म लै, मैया के कोखे बेटिया जन्म लै, घरवा जोर भेलै हो। बाबू इसी प्रकार से आपको लिखना है। अब सारे क्वेश्चन का जवाब आपके पास अब हो गया होगा। मैंने आपको परिभाषा बता दिया, मैंने आपको उसका क्या विशेषता होता है, संरचनात्मक विशेषता, प्रकृति विशेषता, ये भी तोरा हम बताइए हो भैया। और तोरा हम महत्व के बारे में तो बताइए दलिया, ये लोकगीतों का वर्गीकरण कैसे होता है, ऋतु गीत अलगे है, गर्मी गीत अलगे है, और इसके चित्रण क्या है, आप इस पे क्या मोटा मोटा निष्कर्ष निकाल करके देते हैं। और बाबू ये आपकी डेमो क्लासेस के रूप में तोरा ये हलो यूट्यूब पे इतने लंबे कोर्सेज को बाबू यूट्यूब पे समझिए कि ठीक है, आपको हेल्प के लिए तो क्लासेस यूट्यूब पे भी दे दिए जाएंगे, लेकिन ये डेमो क्लासेस के रूप में था। कुछ वीडियो और भी आपको दिए गए हैं, आप क्लास में जल्द ही इनरोल कर लेंगे, क्योंकि सीमित सीटें खोरठा के लिए मेरे पास होती है, वो सीजीएल वालों को पता ही होगा कि लास्ट में हम एडमिशन भी लेना छोड़ देते हैं। 9771080302 पे आप कॉल करेंगे अधिक जानकारी प्राप्त करने के लिए। अभी अभी आप सिर्फ 2499 रुपये में इस कोर्स में इनरोल हो सकते हैं, अन्यथा अगर सर्वर हमें लेनी पड़े तो ये सर्वर का चार्ज आप पे ही जाएगा, अन्यथा बाद में क्या होती कि इसका एडमिशन जो है वो ही ऑफ कर दिया जाएगा, क्योंकि प्रत्येक बैच में लिमिटेड लोगों को रखा जा रहा है, लिमिटेड लोगों को रखा जा रहा है, ताकि आप लाइव सेशन, जब लाइव सेशन में ज्वाइन करेंगे आपके सभी लोगों का प्रश्न का जवाब हमें देना भी तो होता है, सभी लोगों के प्रश्नों का जवाब हमें देना होता है। तो इस बात को ध्यान रखेंगे अगर आप इच्छुक होंगे। पीटी अगर निकल गया तो जान लगा दीजिए, क्योंकि ऑफिसर बनने का मौका हमारे झारखंड जैसे प्रदेश में बार बार नहीं मिलता है। तो ठीक है, वो छुआ लोगिन बाबू मिलो ही बाद में हो, तब तक रखियो अपन ध्यान। जय हिंद, जोहार।